Hello friends, welcome back! आज हम बात करेंगे sex life को improve करने के लिए या sexual stamina को improve करने के लिए कौन सी ऐसे exercise करें जिससे की आपकी जो sexual timing है वो अच्छी हो जाओ और आपकी जो sex life भो बहुत जादा better हो जाओ इसी लिए वीजियो को इन तक जरूर देखेगा skip पिल्कुल भी मत कीजेगा देखे science जो है वो इस बात को proof कर चुकी है कि जो males होते हैं वो जितना running, walking करते हैं उतना ही उनका stamina बढ़ता है तो इसी वज़ा से जो अगर आप exercise भी करते हैं तो उससे भी आपका जो stamina है वो बढ़ता है तो वो कौन से exercise हैं नमबर वन आता है weight lifting देखे weight lifting जिम में करी जाती है वैसे तो आप घर पे भी कर सकते हैं जब आप weight lifting करते हैं सबसे बड़ा benefit यह होता है कि इससे आपका testosterone level बढ़ता है दूसरा कि जब आप weight lifting करते हैं आपका stamina बढ़ता है तो इससे आपका जो sex करने का stamina है वो भी improve होता है दूसरी हम बात करते है kegel exercise kegel exercise सबसे ज़्यादा best होती है आपका sex stamina बढ़ाने के लिए आपकी timing बढ़ाने के लिए क्योंकि जो kegel exercise है वो आपके pelvic floor पर काम करती है जो pelvic floor की muscles होती है उसको stretch करती है जिससे की आप sex timing को बढ़ा सकते है आप अपने sex को enjoy कर सकते है तीसरी exercise मैं बात करूंगी योग कर सकते है देखे योग करने से आपके जो body है वो stretch होती है जिससे की आप sex करते time different different gesture different different position में sex कर सकते है इससे क्या होता है आपका जो partner होता है उसको भी अच्छा होता है उसको भी एक अलग अनुभव होता है और आपको भी एक अलग experience होता है तो इसलिए योग से आपको एक तो आपका mind बहुत जादा अच्छा रहेगा meditation type हो जाएगा दूसरा ही कि जब आप योग करके या अपने कुछ ऐसे योग में कुछ ऐसे योगा डालेंगे जिससे कि आपकी body stretch होगी आप अपने partner को proper satisfaction दे सकते है different gestures में, different positions में तो इसलिए exercise और योग बहुत जादा जुरूरी होता है अगर आपको अपनी sex drive बेटर बनानी है timing बेटर बनानी है तो यहीं थी ये वीडियो अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए आप कुछ पूछना चाहते हैं तो comment box में comment करके पूछ सकते हैं Thank you